Hey guys, this is Monika Singh and welcome to our channel. So आज हम करने वाले हैं SST का लेसन नंबर थ्री। इससे पहले हम टेन साइंस के लेसन प्लान्स कर चुके हैं, टेन मैथ्स के लेसन प्लान कर चुके हैं और आपकी असाइनमेंट फाइल्स भी कंप्लीट कराई जा चुकी हैं बोथ लैंग्वेजेस में, इंग्लिश और हिंदी। तो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो वो चैनल पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाते हैं, ठीक है, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। इसके अलावा CCS की लेटेस्ट अपडेट वो आपको यहाँ प्रोवाइड कराई जाती है। अभी फ़िलहाल में प्रैक्टिकल और वाइवा को लेकर एक नोटिस प्रोवाइड कराया गया है, तो वो आप देख सकते हैं अगर नहीं चेक किया है आपने, और अभी जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उनके लिए। और साथ ही बीए का एक एग्ज़ाम है जो दोबारा कराया जा रहा है, ठीक है, कुछ विद्यार्थियों का छूट गया था एग्ज़ाम, तो उसके रिगार्डिंग तो वो डेट प्रोवाइड कराई गई है। अगर वो मैसेज आपने नहीं देखा है, ठीक है, वो न्यूज़ आपने नहीं देखी है, तो वो वीडियो कल ही अपलोड की गई है, आप देख सकते हैं। अगर आपके कोई फ्रेंड, कोई भी क्लास में या फिर आपके फैमिली में कोई भी अगर बीए कर रहा है तो आ, उसके लिए ये न्यूज़ हेल्पफुल हो सकती है, ठीक है, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अब आगे देख लेते हैं हम lesson plan. तो देखिए, सबसे पहले आपका ये इंट्रो आ जाता है, जहाँ पर हम lesson number, date, class, section, subject, school और सब सब्जेक्ट को मेंशन करते हैं। इसके बाद हमारा टॉपिक आता है प्रकरण, हिंदी में कहते हैं, और आज का हमारा टॉपिक है बौद्ध धर्म। ओके, बौद्ध धर्म। आगे हमारा जनरल ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, ये आपके किससे रिलेटेड हैं आप जानते हैं, अब तक तो आप अच्छे से समझ गए होंगे। ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं और आपके जो पूरे lesson plans बनेंगे किसी एक सब्जेक्ट में, वहाँ ये आप सेम रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे आपका आ जाता है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव आपके टॉपिक से रिलेटेड होते हैं, जैसे जैसे आपका टॉपिक चेंज होगा आपका स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट भी चेंज होता जाएगा। नेक्स्ट आपका आता है टीचिंग एड। हमने आपको बताया था थोड़ा बहुत चेंज होता है, तो हमने अपने lesson plan में chalk duster black board mention नहीं किया है, जबकि SST के lesson plan में यह मेंशन किया गया है, ठीक है। सो आप कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारा पैटर्न था साइंस मैथ्स का थोड़ा अलग, तो हमने वैसा वो रखा था। ओके, अच्छा, प्रीवियस नॉलेज तो यहाँ हमने मान लिया कि बच्चों को सामान्य जानकारी इस टॉपिक के बारे में होती है। आगे हम आ जाते हैं, सबसे पहले शुरू होता है हमारा प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न हमारा क्या है, जो पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है। हम मानकर चलते हैं बच्चों को बेसिक नॉलेज ज़रूर होगी कुछ धर्मों के बारे में, तो हमने वैसे ही कुछ यहाँ क्वेश्चंस किए, बच्चे यहाँ आंसर करते हैं और प्रश्नोत्तर विधि से हमने उनसे प्रश्न किया है। लास्ट हम ऐसा प्रश्न लेते हैं, यहाँ हम मैक्सिमम फाइव क्वेश्चंस ले सकते हैं। ऐसा मान के चलते हैं कि बच्चों को ये प्रश्न नहीं आता होगा, सो हम इसको समस्यात्मक प्रश्न ले लेते हैं। इसी को हम आगे एक्सप्लेन करते हुए उद्देश्य कथन में हम बताते हैं कि आज हम आपको क्या टॉपिक पढ़ाने वाले हैं, ठीक है।
आगे शिक्षक कथन आता है। सबसे पहले हमने जानकारी दी, महात्मा गौतम बुद्ध का जीवन परिचय दिया हमने शिक्षक कथन में, छात्रों ने ध्यानपूर्वक सुना, व्याख्यान विधि से हमने उनको समझाया है। आगे चलते हुए ये आगे कंप्लीट होता है यहाँ तक, ठीक है। हमारा उद्देश्य क्या है, हमने यहाँ उद्देश्य लिखा कि जीवन परिचय का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे बच्चे, ठीक है, प्रत्यास्मरण लिखा हुआ है ये, ओके। सो यहाँ तक ये कंप्लीट होता है। पिक्चर हमने ऐड कर दी गौतम बुद्ध की। इसके बाद विकास विकासात्मक प्रश्न किया हमने, बच्चों को जो ज्ञान दिया था उससे रिलेट करते हुए, क्योंकि ये बच्चे आंसर कर पाएंगे फिर, तो यहाँ प्रश्न हमने किए, बच्चों ने आंसर दिए, प्रश्नोत्तर विधि हो गई, ठीक है। इसके आगे जब हम चलते हैं तो गौतम बुद्ध के जन्म और मृत्यु की बात की जा रही है, ठीक है। सो यहाँ ये उद्देश्य लिखा हुआ है। यहाँ जो हमारा ये उद्देश्य है वो है छात्र गौतम बुद्ध के जन्म व मृत्यु से संबंधित तथ्यों की व्याख्या अपने शब्दों में कर सकेंगे, ठीक है। मैंने बोल के बता दिया, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा हो तो आप लिख सकते हैं, ओके। आगे शिक्षक कथन में इसको हमने इसको एक्सप्लेन करते हुए हम आगे चले, छात्र ध्यानपूर्वक इसको सुन रहे हैं, व्याख्यान विधि से हमने उनको समझा दिया है। आगे जब चलते हैं तो ये टॉपिक यहाँ पूरा होता है और हम बताते हैं गौतम बुद्ध के मृत्यु के बारे में, गृह त्याग के बारे में, ज्ञान प्राप्ति के बारे में, ये सारी व्याख्यान विधि से एक्सप्लेन करी जा रही है। विद्यार्थी ध्यानपूर्वक इसको सुन रहे हैं। आगे हमारा आ जाता है, कुछ हमने बताया उनको उनके उपदेशों के बारे में, तो हमने यहाँ एक्सप्लेन करते जा रहे हैं हम इसको, ठीक है। यहाँ पे हम ज़्यादा विकासात्मक प्रश्न क्यों नहीं कर पा रहे हैं आप जानते हैं। देखिए अब मैथ में हमने यूज़ किया था रोल अप बोर्ड वगैरह या आकृतियाँ यूज़ की हमने, हमने उससे रिलेट करके क्वेश्चंस पूछ लिए। साइंस में हमने कुछ डेमो दिखाते हुए क्वेश्चन पूछ लिए, लेकिन जब हिस्ट्री की बात करते हैं, SST की बात करते हैं, तो वहाँ पर बच्चों को इतनी नॉलेज नहीं होती है, तो वहाँ पर क्या करें, वहाँ थोड़ा सा पैटर्न हमारा चेंज हो जाता है, हम पहले उनको जानकारी देते हैं, उसके बाद कुछ क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। सो इस तरीके से ये आगे चलता है। आगे हमने क्या किया, बोधात्मक प्रश्न किए, बच्चों ने इसका आंसर किया, प्रश्नोत्तर विधि हो जाती है। इसके आगे ये lesson plan यहाँ कंप्लीट होते हुए चलता है, तो श्यामपट्ट लेखन यहाँ हो रहा है, ठीक है। छात्र अपनी कॉपी पर इसे उतारते हैं। मूल्यांकन प्रश्न है तो मूल्यांकन प्रश्न हमने कुछ कर लिए, बच्चों ने इसका आंसर दे दिया, ठीक है। गृह कार्य हमने दिया तो गृह कार्य यहाँ मेंशन नहीं करना है, इधर श्यामपट्ट लेखन में मेंशन कर रहे हैं इसको, ठीक है। सो इसको रहने दीजिएगा आप। आगे जब हम चलते हैं तो श्यामपट्ट लेखन कार्य जो है हम उसको, एक सेकेंड, ये जो श्यामपट्ट कार्य मतलब ब्लैक बोर्ड वर्क था, हमने उसको ओपन करके यहाँ दिखा दिया है। सो यहाँ पर ये कुछ क्वेश्चंस आ गए हमारे। क्या है, गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ, सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए गए इनके द्वारा, और, और इनकी माता का क्या नाम था, ठीक। तो इस तरीके से हमारे lesson plan कंप्लीट हो जाता है। कोई भी क्वेरी है, कोई भी हेल्प चाहिए, कमेंट बॉक्स में आप लिख के बता सकते हैं, ठीक है। Telegram पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा ही दिया जाता है। दो SST के lesson plan अभी तक अपलोड हो गए हैं और बाकी जितने भी फाइल्स और आपके lesson plan से अपलोड किए गए हैं उनकी सभी की पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी गई हैं Telegram पर। Telegram इसलिए ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप पीडीएफ अपने डाउनलोड कर सकें। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.